नमस्कार दोस्तों, परिसीमा अधिनियम के आज के क्वेश्चन इस प्रकार हैं। पहला, परिसीमा अधिनियम की किस धारा के तहत न्यासियों तथा इनके प्रतिनिधियों के विरुद्ध वाद का प्रावधान किया गया है? तो न्यासी बोला जाता है ट्रस्टी, ठीक है, और प्रतिनिधि यानी ट्रस्टी जो लोग हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव जो हैं उनके विरुद्ध वाद यानी शूट का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो हम देखेंगे इसमें परिसीमा अधिनियम में सी आंसर आएगा धारा दस। धारा दस बताती है न्यासियों के विरुद्ध वाद। इसमें बाकी ऑप्शन देख लें तो धारा बारह बताती है समय के अपवर्जन के बारे में। दूसरा ऑप्शन है ये धारा ग्यारह, ये बताती है भारत के विस्तार के बाहर की संविदा के बारे में बताती है। और धारा नौ जो है ये बताती है समय के निरंतर चलने के बारे में, इसलिए आंसर होगा सी। अगला, किसी न्यासी के न्यासी या धार्मिक खैराती संस्था के प्रबंधक या उसके प्रतिनिधि के विरुद्ध, ठीक है, तो किसी न्यास का कोई न्यासी है उसके विरुद्ध वाद लाने के लिए और धार्मिक या खैराती कोई संस्था उसके मैनेजर या उसके कोई रिप्रेजेंटेटिव है तो उसके विरुद्ध यदि हम वाद लाना चाहते हैं तो उसके लिए वाद लाने की कोई समय सीमा नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है। अब बात करते हैं अध्याय तीन जो है इसमें लिमिटेशन एक्ट का, जो कि है परिसीमा काल की संगणना यानी computation of period of limitation, जो कि बात करता है कि लिमिटेशन हम जो टाइम पीरियड है उसे कैलकुलेट किस तरीके से करेंगे, गिनेंगे किस तरीके से। इसमें बात करते हैं पहला क्वेश्चन, परिसीमा अधिनियम के तहत विधिक कार्रवाइयों में समय के अपवर्जन का प्रावधान किया गया है। तो जैसा अभी ऊपर देखा था मैंने आपको बता दिया था समय का अपवर्जन धारा बारह, इसलिए ए आंसर हो जाएगा धारा बारह। बाकी जो ऑप्शन है धारा तेरह, ये अकिंचन वाला अपवर्जन की बात कर रहा है, और धारा चौदह ये बिना अधिकारिता के कोर्ट में सद्भावपूर्वक कार्रवाई वाला ऑप्शन है इसमें। धारा पंद्रह ये अन्य मामलों में समय के अपवर्जन की बात है। ये मैंने शॉर्ट में लिख दिए हैं, या आप, आप इनको ये ना सोचें कि अकिंचन में अपवर्जन मतलब हेडिंग अकिंचन में ही अपवर्जन नाम से होगी, वो मैंने समझने की दृष्टि से लिख दिया है। अगला, किसी आज्ञप्ति या आदेश की प्रति अभिप्राप्त करने के लिए, अर्थात नकल जब हम निकलवाते हैं तो उसकी प्रति प्राप्त करने के लिए अपेक्षणीय समय यानी जितना समय चाहिए उसकी कैलकुलेशन में, संगणना में, वो समय जो न्यायालय ने, कोर्ट ने आज्ञप्ति या आदेश तैयार करने में उसके लिए आवेदन किए जाने के पूर्व लिया हो, तो हमने नकल के लिए जब आवेदन लगाया, ठीक है, तो उससे पहले नकल को आवेदन लगाने से पहले कोर्ट ने जो डिक्री बनाने में या आदेश करने में जो टाइम लगाया तो उसको अपवर्जित कभी नहीं किया जाएगा, यानी एक्सक्लूड नहीं किया जाएगा बल्कि इंक्लूड किया जाएगा इसमें, ठीक है। तो समय उसमें अपवर्जित उसका नहीं किया जाएगा। आगे बात करते हैं, परिसीमा अधिनियम उन्नीस के तहत किसी वाद के लिए काल अवधि की गणना करने में वह दिन जिससे ऐसी अवधि गिनी जाने को है तो उस टाइम को निकाल दिया जाएगा। ठीक, तो इसको जब हम देखेंगे इसमें तो स्पेशल ये वर्ड जो देख लें वाद, क्योंकि ये जो धारा है काल अवधि की गणना करने में समय का अपवर्जन, तो ये बात करती है वाद, अपील और आवेदन तीनों के लिए। तो स्टार्टिंग में जैसे देखेंगे हम उसके खंड एक में, तो वाद, अपील, आवेदन तीनों के लिए, और बाकी के खंड में जो है वाद के लिए नहीं है, अपील आवेदन के लिए है। तो इस पर विशेष ध्यान आप जरूर दें। अगला, किसी अपील पुनरीक्षण या पुनर्विलोकन हेतु आवेदन करते समय तो या किसी अपील हेतु आवेदन देने हेतु निर्धारित समय अवधि की संगणना करते समय अपवर्जन होगा। तो कौन से समय का अपवर्जन होगा? तो आंसर है डी, उपरोक्त सभी। तो कैसे? पहला, जिस तिथि को निर्णय की घोषणा की गई, बिल्कुल निर्णय सुनाया गया, इसका वर्णन उसमें है। दूसरा, जिस तिथि को निर्धारित समय अवधि प्रारंभ होती है, बिल्कुल सही बात है, निर्णय सुनाने वाली, और जिस दिन टाइम शुरू होता है वह दिन भी। तीसरा, आदेश या आज्ञप्ति या निर्णय की प्रति प्राप्त करने हेतु लगा समय, नकल प्राप्त करने में जितना टाइम हमको लगेगा वह भी अपवर्जित कर दिया जाएगा, वह गिना नहीं जाएगा इसमें। तो इस तरीके आंसर होगा उपरोक्त सभी। अगला, अधिनियम की धारा 12 के अंतर्गत किसी वाद, अपील या आवेदन, देखिए तीनों चीज़ें, वाद, अपील या आवेदन के परिसीमा काल की संगणना करने में निम्नलिखित को अपवर्जित नहीं किया जाएगा। तो जहाँ नहीं वर्ड है उसको अंडरलाइन करें, तो अपवर्जित नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो इसमें पहला वह दिन जिस पर परिवादित निर्णय सुनाया गया था बिल्कुल ही अपवर्जित किया जाता है। डिक्री आदेश जिसके विरुद्ध अपील की जाती है उसकी प्रतिलिपि प्राप्त करने का टाइम बिल्कुल इसको अपवर्जित किया जाता है। वह दिन जिससे परिसीमा काल की गणना की जाती है अर्थात समय शुरू हुआ है, बिल्कुल किया जाता है। इसलिए डी आंसर है इसमें कि वह दिन जिस पर वाद, अपील या आवेदन प्रस्तुत किया जाना है उसका अपवर्जन इसमें नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन, एक्ट की धारा 12 के अंतर्गत किसी वाद, अपील या आवेदन के परिसीमा काल की संगणना करने में निम्नलिखित को अपवर्जित कर दिया जाएगा। देखिए सेम पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, बस अंतर है पिछले में अपवर्जित नहीं किया जाएगा पूछा था तो डी आंसर था, इसमें पूछ रहा है अपवर्जित कर दिया जाएगा। तो अपवर्जित कर दिया जाएगा के हिसाब से देखिए ए वाला भी सही होना चाहिए, ये मैंने टिक लगाया है कि परिवादित जिस दिन निर्णय सुनाया गया। दूसरा प्रतिलिपि प्राप्त करने वाला टाइम भी, ठीक है, और तीसरा जिससे परिसीमा काल की गणना शुरू होती है, कैलकुलेशन स्टार्ट होती है, वो टाइम भी। चौथा तो बिल्कुल नहीं होगा। तो ये पूछ रहा है अपवर्जित कर दिया जाएगा, यदि ये नहीं पूछता तब तो डी आंसर हो जाता, लेकिन ये पूछ रहा है अपवर्जित किया जाएगा, तो इस स्थिति में आपको ध्यान देना ये वाद, अपील और आवेदन तीनों की बात कर रहा है, तो तीनों के तीनों चीज़ों के लिए, यानी वाद के लिए, अपील के लिए, आवेदन के लिए, तीनों के लिए लिमिटेशन में अपवर्जित किसको किया जाएगा? तो सबसे पहला वाला जो उसमें उपधारा में हम देखेंगे तो वह टाइम जिससे कि उस परिसीमा काल का उसकी गणना या कंपटीशन स्टार्ट होता है, उसकी बात सबसे पहले की गई है, जो कि वाद, अपील और आवेदन तीनों के लिए की गई है, इसलिए सही, सबसे ज़्यादा सही यही होगा। ठीक, गलत ये बाकी दोनों भी नहीं है, लेकिन ये सही है, लेकिन ये सी वाला ज़्यादा सही है इसी स्थिति में। अगला क्वेश्चन भी सेम टू सेम यही है कि एक्ट की धारा 12 के अंतर्गत किसी वाद, अपील या आवेदन के परिसीमा काल की संगणना करने में निम्न को अपवर्जित कर दिया जाएगा। तो सेम वही ऑप्शन है, इसलिए सी आंसर आ जाएगा, वह दिन जिससे ऐसे काल की गणना की जानी है। अगला, किसी वाद के लिए सीमा अवधि की गणना करते समय वह दिन जब से ऐसी अवधि की गणना की जानी है तो उसको क्या करते हैं, अपवर्जित कर दिया जाता है। और अपवर्जित करने का मतलब होता है शामिल नहीं करना। अगला, इसमें पहले एक कथन दिया है एक कि किसी अपील की परिसीमा काल की संगणना करने में वह दिन अंतर्विष्ट किया जाएगा। अंतर्विष्ट का अर्थ होता है शामिल किया जाएगा, जिससे ऐसी परिसीमा काल की गणना की जाती है। देखिए इसमें ये ध्यान दीजिए, बात ये अपील की कर रहा है, ठीक है, तो परिसीमा काल की गणना करने में वह दिन शामिल किया जाएगा, ठीक है। तो चूंकि ये बाद अपील आवेदन तीनों के लिए बात है तो ये इसमें बिल्कुल शामिल होगा, लेकिन बात ये आ रहा है कि शामिल किया जाएगा। और हम इसमें क्या पढ़ते हैं, जिस दिन से ये परिसीमा काल की संगणना करते हैं वह दिन अपवर्जित कर दिया जाता है, अर्थात शामिल नहीं किया जाता, और ये कह रहा है किया जाता है, इसलिए ये गलत हो गया। तो कथन बी, किसी अपील की परिसीमा काल की संगणना करने में जिस दिन परिवादित निर्णय सुनाया गया था और प्रतिलिपि अर्थात नकल अभिप्राप्त करने के लिए अभी अपेक्षित समय अपवर्जित कर दिया जाए। बिल्कुल सही बात है कि दोनों को गिना नहीं जाएगा, इसलिए आंसर कौन सा हो जाएगा, बी के कथन खा जो है सेकंड वाला सिर्फ वही सही है। अगला, parisima act की धारा तेरह किस पर लागू होती है, तो सी आंसर आ जाएगा, केवल अकिंचन के रूप में वाद या अपील प्रस्तुत करने के लिए आवेदन पर लागू होती है। इसके मेन कीवर्ड क्या है, ये अकिंचन के रूप में जो आवेदन है वह, बाकी दोनों नहीं, क्योंकि सद्भाव पूर्वक की गई कार्रवाई का अपवर्जन ये धारा चौदह में दिया है, जबकि विशेष परिस्थिति में समय अवधि का अपवर्जन धारा पंद्रह में दिया है, और पूछ रहा है वह धारा तेरह की बात, तो अकिंचन वाला सी आंसर सही है। अगला, निम्न में से कौन सी अवधि समय अवधि की गणना में सम्मिलित की जाएगी अर्थात अपवर्जित नहीं की जाएगी? तो देखिए समय अवधि की गणना प्रारंभ होती है, बिल्कुल एक्सक्लूड होगा, यानी अपवर्जित हो जाएगा, इसका अर्थ है सम्मिलित नहीं की जाएगी। और ये प्रतिलिपि प्राप्त करना ये भी अपवर्जित है, अकिंचन वाला है, अपवर्जित है, इसलिए बी आंसर है। अधिवक्ता द्वारा अपील का मेमोरेंडम तैयार करने में लगा समय, हम जब तैयार करते हैं मेमो तो वो हमारा टाइम होता है, इसमें परिसीमा की कोई बात नहीं आती इसमें, ठीक है।
तो इसको अपवर्जित नहीं किया जाएगा, अर्थात इसको सम्मिलित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, बिना अधिकारिता वाले न्यायालय में सद्भावपूर्वक की गई कार्रवाई में समय का अपवर्जन। तो बिना अधिकारिता वाला न्यायालय और सद्भावपूर्वक, ये कीवर्ड्स हैं, तो इसमें आंसर क्या जाएगा, धारा चौदह, बी आंसर है। और बाकी हम देख ही चुके हैं, धारा तेरह में अकिंचन वाला है, धारा पंद्रह में अन्य मामलों में है, और धारा सोलह में अधिकार से पहले मृत्यु, अर्थात अधिकार जो प्रोद्भूत होता है उससे पहले मृत्यु हो जाए या मृत्यु होने पर ही अधिकार प्रोद्भूत होता है, ये दो कंडीशन उसमें दी हुई है। तो आंसर हमारा बी। अगला, एक्ट का कौन सा प्रावधान बिना अधिकारिता वाले न्यायालय, देखिए सेम क्वेश्चन है भाई, सद्भावपूर्वक, तो आंसर आ जाएगा बी, धारा चौदह। अगला, धारा चौदह परिसीमा एक्ट आकर्षित होने के लिए कौन सी शर्त आवश्यक नहीं है, तो इसको आप जब धारा चौदह को ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें यह आएगा सी, पूर्व पश्चातवर्ती की कार्रवाई भिन्न विवाद विषय पर आधारित हो सकती है, तो ये उसमें शर्त कहीं नहीं दी हुई है भिन्न विवाद विषय, ठीक है। बाकी सभी दी हुई हैं कि दोनों कार्रवाइयाँ समान पक्षकार द्वारा और सिविल कार्रवाइयाँ हों, पूर्ण सजगता और सद्भावपूर्वक की गई हों, और साथ ही अधिकारिता संबंधी त्रुटि या इसी प्रकार के अन्य किसी कारण से असफल हुई हो। ठीक। अगला क्वेश्चन, किसी वाद या किसी ऐसी आज्ञप्ति के निष्पादन के लिए आवेदन करने हेतु जिसके दायर किए जाने पर निष्पादन पर दायर किए जाने या निष्पादन पर व्यादेश या स्थगन आदेश यानी स्टे ऑर्डर कोर्ट द्वारा जारी किया गया तो समय अवधि की संगणना करते समय समय अवधि का अपवर्जन कौन सा वाला किया जाएगा? सब ये सभी आंसर आंसर आ जाएगा डी वाला। पहला बाय टाइम, जिस दौरान वह व्यादेश इंजंक्शन जो है या स्टे ऑर्डर प्रभावी रहा था, बिल्कुल। इसके बाद है बाय तिथि जिस दिन जारी किया वह ऑर्डर, बिल्कुल सही बात है। और बाय तिथि जिस दिन बाय ऑर्डर समाप्त होता है बाय दिन भी, यानी जिस दिन स्टार्ट हुआ जिस दिन समाप्त हुआ और जितने टाइम वह प्रभावी रहा, इफेक्टिव रहा, पूरा मिला करके कंप्लीट टाइम जो है अपवर्जित किया जाता है। अगला, एक्ट की धारा पंद्रह के तहत न्यायालय जो स्थगन ऑर्डर है, स्टे ऑर्डर, वह पारित कर सकता है किस परिस्थिति में? तो जब हम धारा पंद्रह देखेंगे तो इसमें लिखा है किसी भी वाद के दायर किए जाने की दिशा में, दशा में और किसी डिक्री के निष्पादन के लिए आवेदन जब हम करेंगे, दोनों दशाओं की बात करता है, कोर्ट स्थगन आदेश दे सकता है। तो इसलिए आंसर सी, उपरोक्त दोनों परिस्थितियों। अगला, वाद दायर करने के अधिकार के प्रारंभ होने से पूर्व मृत्यु होने का प्रभाव। तो जैसा अभी बात की थी हमने, ये ऊपर ये अधिकार से पहले मृत्यु वाली बात, धारा सोलह, इसलिए आंसर हो जाएगा ए, धारा सोलह।
बाकी है धारा 18 में लिखित स्वीकृति का प्रभाव है, अभिस्वीकृति का प्रभाव, ठीक है। धारा 19 में ये ऋण ब्याज लेखे और वसीयत वाली बात करता है, और धारा 20 में ये अन्य द्वारा स्वीकृति की बात करता है, इसलिए आंसर ये हो जाएगा धारा 16। अगला, जहाँ की ऐसे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है जिसे मृत्यु के पूर्व बाद अधिकार प्रोद्भूत नहीं होता है या मृत्यु पर ही प्रोद्भूत होता है, तो वहाँ परिसीमा काल की संगणना कुछ समय से मानी जाएगी, किस समय से की जाएगी। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, डी आंसर है, उस समय से की जाएगी जब मृतक का विधिक प्रतिनिधि यानी लीगल रिप्रेजेंटेटिव या एलआर वाद या आवेदन करने में सक्षम हो जाता है। ये साइड में थोड़ा दिख नहीं रहा है, तो ये सक्षम शब्द है, ठीक है, या समर्थ हो जाता है, ठीक है, तो समर्थ या सक्षम हो जाता है तब से कैलकुलेट किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, इसमें पूछा गया असत्य कथन बताइए, ठीक है। परिसीमा एक्ट की धारा 16 विषयक वादों पर लागू नहीं होती, किस पर लागू नहीं होती? देखिए इसमें ये नहीं पूछ रहा किस पर लागू नहीं होती, ये पूछ रहा है किस पर लागू नहीं होती, इस बात पर असत्य कथन बताइए। तो जैसे कहते हैं नेगेटिव और नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है, नहीं का नहीं हाँ हो जाता है। तो इसी तरीके ये पूछ रहा है लागू नहीं होती, हम ढूंढेंगे लागू नहीं होती किन किन पर, और वो पूछ रहा है लागू नहीं होती, ठीक है, हमने कहा इस पर लागू नहीं होती अर्थात ये सत्य बात है, वो पूछ रहा है नहीं असत्य बताइए, ठीक। तो आप समझ रहे हैं वो किस तरीके से पूछा जा रहा है क्वेश्चन। तो लागू नहीं होते ही का असत्य अर्थात लागू होती है पूछ रहा है। तो इसमें सबसे पहले वंशगत कब्जा वाले वादों को तो लागू नहीं होती है, लेकिन हमको चाहिए लागू होती है। हक शुभा पर बिल्कुल नहीं होता मुस्लिम विधि में। स्थावर संपत्ति का कब्जा लेने वाले वाद पर, इस पर भी लागू नहीं होती। डी विधिक प्रतिनिधि के वाद अधिकार वाले <coughs> वादों को लागू होती है, ठीक है, इसीलिए ये असत्य कथन उन्होंने पूछा है, तो यही हमारा सही आंसर होगा। अगला, एक्ट की धारा 17 लागू होती है, किस पर लागू होती है? ठीक है, तो धारा 17 किसकी बात करती है? कपट और भूल वाली बात करती है, तो ये डी आंसर है, वाद पर और आवेदन पर लागू होती है। अगला, यदि किसी संपत्ति अधिकार विषयक वाद के लिए विहित काल के अवसान के पहले पक्षकार लिखित अभिस्वीकृति करता है तो उस अभिस्वीकृति का क्या होता है? तो डी आंसर हो जाएगा, अभिस्वीकृति पर हस्ताक्षर करने के समय से, जिस समय उसने साइन किए उस समय से नया परिसीमा काल संगणित कर दिया जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा गिनना। अगला, अभिस्वीकृति के नए सिरे से परिसीमा का आरंभ कब से होता है? तो ये आंसर है अभिस्वीकृति पर हस्ताक्षर करने वाली डेट से हो जाता है। ये धारा 18 में बात की गई लिखित अभिस्वीकृति की। अगला, निर्धारित अवधि के बाद की गई अभिस्वीकृति, तो हम जानते हैं इसका कोई प्रभाव नहीं होता, जैसा कि हेडिंग में ही दिया हुआ है।
अगला, एक्ट की कौन सी धारा किसी ऋण या वसीयती दान पर ब्याज के भुगतान और ऐसे भुगतान की अभिस्वीकृति के आधार पर भुगतान की तारीख से नई मियाद की गणना किए जाने के सिद्धांत प्रतिपादित करती है? तो बी आंसर है धारा 19 के तहत। ये एक्ट में सीधा सीधा दिया हुआ है। अगला, यदि कोई व्यक्ति ऋण या रिक्त के भुगतान के लिए उत्तरदायी है तथा वह या उसके द्वारा उचित रूप से अधिकृत कोई एजेंट है उसका, वह ऋण या रिक्त के कारण किसी ब्याज का भुगतान निर्धारित समय सीमा समाप्त होने से पहले कर दे, तब क्या होगा? तो जिस दिन वह भुगतान करेगा, पेमेंट करेगा, उस दिन से नई मर्यादा अवधि अर्थात नई लिमिटेशन स्टार्ट हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।